हाय एवरीवन, मैं गीता वर्मा geetakinnu recipes में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल अलग तरह की मठरी। इस बार होली पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मेहमानों को बहुत ज़्यादा ये पसंद आने वाली है। आज मैं लेकर आई हूँ परतदार मठरी। इसमें बहुत सारी लेयर्स होंगी कि आप गिन भी नहीं पाएंगे, इतनी लेयर्स होंगी। खाने में बहुत ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। जब इसे खाते हैं एक एक लेयर तोड़ तोड़ कर तो खाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ले रही हूँ ढाई कप मैदा, जो कि आधा किलो मैदा के करीब है। तो अगर कप से मेजरमेंट ले रहे हैं तो यहाँ पे इस तरह से ढाई कप ले लीजिए, नहीं तो आधा किलो मैदा ले लीजिए। इसमें मैं डालूँगी ये हाफ़ कप ऑयल, ये 125 ml के करीब है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टीस्पून अजवाइन, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून यहाँ पे मैं चाट मसाला ऐड कर रही हूँ। हम बना रहे हैं masala mathri, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। सारी चीज़ों को इस तरह से मिक्स कर लेंगे। कुछ इस तरह से आपको मिक्स करना है। दोनों हाथों का इस्तेमाल करते हुए इसे रब करना है ताकि जो तेल है वो अच्छे से मिक्स हो जाए पूरे मैदा में। इस तरह से, जिस तरह से मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रही हूँ, इस तरह से बनाने पे जो मठरी है वो बहुत ज़्यादा खस्ता बनेगी। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। जब इसे बाइंड इस तरह से करेंगे तो ये ऐसे इकट्ठा हो जाएगा। तो इसका मतलब है जो हमने तेल डाला है वो परफेक्ट है। अब इसमें मैं नॉर्मल पानी ऐड कर रही हूँ थोड़ा थोड़ा, और हम एक मीडियम सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। डो आपका बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए। तो हल्का हल्का पानी ऐड करें, बहुत ज़्यादा पानी इसमें यूज़ नहीं होता है। तो देखिए मैं हल्का हल्का पानी ऐड कर रही हूँ, बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है। तो यहाँ पे मैंने इस तरह का मीडियम सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। ये देखिए कुछ इस तरह से। अब मैं इसे ढक कर रख दूँगी। तब तक हम यहाँ पे एक पेस्ट तैयार करने वाले हैं। यहाँ पे मैं ले रही हूँ चावल का आटा करीब पाँच चम्मच, ये फाइव टेबल स्पून के करीब मान सकते हैं। इसमें मैं दो टेबल स्पून ऑयल डालूँगी। तो इसका हमें एक पेस्ट तैयार करना है। ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके मैं ऑयल मिलाऊंगी और एक पेस्ट सा तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे दो बड़े चम्मच करीब तेल लग गया है। तो इस तरह का गाढ़ा पेस्ट ही हमें तैयार करना है। ये जो ऑयल लगा हुआ है ये भी मैं निकाल लेती हूँ।
तो ये देखिए, ये हमारा पेस्ट तैयार हो गया, इसे मैं साइड में रख देती हूँ। अब हम अपना डो चेक कर लेते हैं। डो को हम एक बार फिर से गूंद लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए। तो इस तरह से बिल्कुल चिकना कर लें इसे दोबारा से। अब मैं इसको छोटे छोटे टुकड़ों में डिवाइड करूँगी। मैं यहाँ पे इसे सात पार्ट्स में डिवाइड कर रही हूँ। तो इसे हमें बराबर पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है इस तरह से, जिस तरह से आप देख पा रहे हैं। तो जितने बड़े पेड़े मैंने लिए हैं, इतने बड़े पेड़े आपको बनाने हैं। इन्हें हम इस तरह से गोल कर लेंगे। तो यहाँ पे सारे पेड़े मेरे तैयार हो गए हैं। अब इन्हें हमें बेलना है। तो इस तरह से मैं इसे रख लूँगी और इसे बेलूँगी जिस तरह से हम रोटी बेलते हैं। इसे काफ़ी बड़े साइज़ का आपको बेलना है रोटी की तरह। बहुत ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है, जैसी रोटी होती है उसी तरह से हमें इसे बेलना है बड़े साइज़ का। तो कहीं से मोटा या कहीं से पतला ना रहे, हर तरफ से बराबर बेलें। तो यहाँ पे एक रोटी हमारी इस तरह से तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी मोटी है ये, जिस तरह से रोटी होती है उसी तरह से है। अब मैं दूसरा बेल लूँगी। इस तरह से जो हमारे सातों हैं, मैं सात जितने भी पेड़े हैं वो सारे इस तरह से बेल कर तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पे ये जो पेड़ा है ये मेरा लास्ट है, ये लास्ट रोटी है। इसके ऊपर मैं ये पेस्ट लगाऊंगी जो हमने पेस्ट तैयार करके रखा था इस तरह से। तो थोड़ा थोड़ा ये पेस्ट हम लगा लेंगे इस पर। अब इसके ऊपर मैं ये दूसरी रोटी रख दूंगी। आप देख सकते हैं ये छोटी है, तो इसे मैं इस तरह से बेल कर थोड़ा सा बड़ा कर लूँगी ताकि ये नीचे वाली रोटी के बराबर हो जाए। तो इस तरह से आपको सातों रोटियां एक के ऊपर एक लगा लेनी है। तो यहाँ पे मैंने सातों रोटियां लगा ली हैं। ये मेरी लास्ट वाली है, सातवीं है अब जो मैं लगा रही हूँ। तो ये मेरी सातवीं है, लास्ट वाली। तो ये देख सकते हैं आप काफ़ी छोटी है। तो इसे मैं इस तरह से बेल लूँगी और इस जो मोटी सी रोटी हमारी बन गई है इसे हमें काफ़ी बड़े साइज़ का बेलना है। थोड़ा पतला कर लेंगे क्योंकि ये बहुत मोटा हो चुका है। तो इस तरह से बेल बेल कर मैं इसे थोड़ा पतला कर लूँगी, कहीं से भी ज़्यादा मोटा ना रहे। तो इस तरह से इसे हम बेल लेंगे चारों तरफ से बराबर। तो इसे मैंने काफ़ी बड़े साइज़ का बेल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे रोल करेंगे इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से हम रोल करेंगे टाइट टाइट।
पूरा रोल कर लेंगे। इससे क्या होगा, इसमें जो हम मठरी बनाएंगे उसमें बहुत सारी लेयर्स बनेंगी, जिससे कि वो बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो इस तरह से मैंने इसे रोल कर लिया। अब ये बीच में से काफ़ी मोटा है तो हम इस तरह से इसे लंबा खींचेंगे ताकि ये बीच में से थोड़ा सा बराबर हो जाए, पतला हो जाए। तो इस तरह से मैं खींच खींच कर इसे थोड़ा सा लंबा कर लूँगी और दबा दबा कर। अब मैं इसके पीसेस कट करूँगी इस तरह से एक एक सेंटीमीटर के, बहुत ज़्यादा मोटे पीसेस हमें नहीं कट करने हैं। ये देखिए कुछ इस तरह से मैं इसके पीसेस कट कर लूँगी। आप देख सकते हैं कितनी सारी लेयर्स आ रही हैं इसके अंदर। तो इस तरह से मैं सारे पीसेस कट कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने सारे कट कर लिए हैं। अब इन्हें हमें बेलना है, तो किस तरह से बेलना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ये ले लिया है। आप देख सकते हैं इसके किनारे खुल रहे हैं, किसी किसी में होगा इस तरह से किनारे खुल सकते हैं। तो आपको पानी लगाकर इसे चिपका देना है और इस तरह से हल्के हाथ से इसे बेलना है। हल्का सा मोटा ही रखेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। तो इस तरह से हम इसे बेल लेंगे। ये देखिए काफ़ी सारी लेयर्स नज़र आ रही हैं इसमें। तो अगर ये खुल रहा है इस तरह से तो पानी लगाकर आप इसे चिपका लीजिए। तो इस तरह से हम सारी मठरी अपनी बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करनी है, हल्की सी मोटी रखेंगे, बहुत ज़्यादा बारीक ना करें। तो इस तरह से ये मैंने बेल ली है। इसी तरह से हम सारी मठरी अपनी बेल कर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल हमारा मीडियम हॉट होना चाहिए, बहुत तेज़ गरम भी ना हो, हल्का भी ना हो। तो इसमें हम इस तरह से मठरी डाल देंगे। छः सात मठरी एक बार में हम डाल देंगे इसमें, और गैस को एकदम लो और मीडियम के बीच में कर देंगे। आराम आराम से डालें, नहीं तो लेयर्स खुल सकती हैं। गैस को मैंने यहाँ पे लो और मीडियम के बीच में कर दिया है। हल्की हल्की आंच पे इसे पकने देंगे, तभी जो मठरी है वो आपकी खस्ता बनेगी। अगर आंच तेज़ होगी, ये गोल्डन ब्राउन तो हो जाएंगे पर अंदर से बिल्कुल भी खस्ता नहीं होंगे। तो इसलिए गैस को लो और मीडियम के बीच में रखें और धीमे धीमे इन्हें पकने दें। तो इस तरह से जब ये एक साइड से थोड़े से पक जाएं, हल्के हाथ से इन्हें इस तरह से पलट दें। और ये थोड़ा सा टाइम लेते हैं पकने में, और इसका जब गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब इसे निकाल लें। तो थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है इन्हें पकने में, तभी ये खस्ता बनती हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से एक एक लेयर अलग अलग नज़र आ रही है। तो ये मठरी देखने में भी बहुत सुंदर लगती है और खाने में तो टेस्टी लगती ही है। तो जब आप अपने मेहमानों को खिलाएंगे तो वो आपसे पूछेंगे कि आपने ये कैसे बनाई। तो बहुत ही अच्छी लगती है, देखने में भी बहुत अच्छी लगती है, खाने में तो टेस्टी होती ही है। और इस तरह से बनाकर आप इसे काफ़ी टाइम तक स्टोर करके भी रख सकते हैं।
तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। एक महीने तक आप इसे स्टोर करिए। अगर कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो सफ़र में भी ले जा सकते हैं, तब भी अच्छी लगती है। चाय के साथ खाइए इसे तो बहुत ही बढ़िया लगती है। तो यहाँ पे ये देखिए कुछ इस तरह से खुल रहा है, तो इस तरह से हम इसे नीचे से नीचे की तरफ दबा देंगे तो इससे क्या होगा, ये चिपक जाएगा। तो आप पानी लगा के भी कर सकते हैं। इस तरह से मैं ये जो बैच है इसे भी फ्राई कर लूँगी। तो एक साथ पूरी कढ़ाई भरेंगे नहीं, छः सात पीस एक बार में डालेंगे। तो इस तरह से हम फिर से इसे फ्राई कर लेंगे। तो सारी मठरी इस तरह से तैयार कर लेंगे। तो अगर आज का ये वीडियो अच्छा लगता है आपको तो बहुत सारे लाइक दीजिएगा। बहुत इंतज़ार रहता है आपके इन लाइक्स का और आपके कमेंट्स का। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ और सोशल मीडिया पर। तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी मठरी तैयार हुई है, एक एक लेयर नज़र आ रही है। इतनी गारंटी है कि आप इसकी लेयर्स गिन नहीं पाएंगे।